Hello friends, welcome to Nand Kishore classes. आज बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं। आज हम स्पीड जो कि अगर km/hr में हो उसे m/sec में कैसे कन्वर्ट करना है, या फिर m/sec में गिवन हो तो उसे km/hr में कैसे कन्वर्ट करना है, ये हम सीखेंगे आज। हमारे यूजली बाइक, स्कूटी, जो भी व्हीकल आप यूज करते हैं उसमें जो स्पीडोमीटर होता है वो स्पीड किस में दिखाता है, km/hr में, यानी कि एक घंटे में कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया जा सकता है। खैर चलिए हम कन्वर्जन देखते हैं। मान लीजिए हमारे पास स्पीड है 36 km/hr, कितनी है? 36 km/hr। और यूजली न्यूमेरिकल्स में यूज होता है ऐसा, फिजिक्स में, साइंस में, कई क्वेश्चंस में ऐसा आ जाता है कि m/sec में आंसर रखना है, तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है इसको कन्वर्जन को हमें सीखना। तो देखिए होता क्या है, मैं एक छोटा सा कंसेप्ट बता रहा हूं कि ये जो 36 km/hr है ना, तो मैं इसको कैसे लिख रहा हूं, 36 किलोमीटर अपॉन 1 आवर है क्या, पर मतलब स्लैश लगाते हैं, डिवीजन का ही निशान है, तो 36 किलोमीटर ऊपर लिख रहा हूं, आवर मतलब नीचे 1 आवर लिख रहा हूं। सिंपल रफ वर्क कर रहे हैं सीखने के लिए। तो अब क्या है, मुझे m/sec में कन्वर्ट करना है ना, किलोमीटर को मीटर में कैसे कन्वर्ट करते हैं, एक किलोमीटर में 1000 मीटर होते हैं, तो मीटर में कन्वर्ट करना है तो मतलब 1000 से मल्टीप्लाई करेंगे, ये मीटर बन गया। 36 किलोमीटर था तो किलोमीटर की जगह पे अगर मीटर लिखना है तो ऊपर 1000 लगाना पड़ा मेरे को, मल्टीप्लाई करना पड़ा। और 1 आवर में सेकंड्स कितने होते हैं, एक घंटे में 60 मिनट्स होते हैं और आगे एक मिनट में 60 सेकंड्स होते हैं, तो 60 को 60 से मल्टीप्लाई करेंगे तो टोटल हमारे पास जी 3600 सेकंड्स होते हैं। एस स्टैंड्स फॉर सेकंड और एम किसके लिए यूज कर रहे हैं, मीटर के लिए। अब देखिए मैंने क्या किया, 36 को 1000 से मल्टीप्लाई किया और 3600 से डिवाइड किया, ये बन गया ऊपर मीटर नीचे सेकंड। और अब इसको आप सॉल्व करोगे ना, ये दो जीरो से ये दो जीरो कटेंगे, 2 के टेबल में 5 जार और 2 के टेबल में 18 जार। मैं यहां पे खत्म नहीं कर रहा हूं कैलकुलेशन, अब यहां से समझिएगा ध्यान से क्या है, 36 मल्टीप्लाई ऊपर 5 बना, नीचे क्या बना 18, साथ में बन गया m/sec। अब नोट करो 36 km/hr इस तरह से कैलकुलेशन करते हुए मैं फाइनली कहां पहुंचता हूं, 36 एज इट इज है, देखो मल्टीप्लाई 5 बाय 18। कंसेप्ट ये है, आप चाहे डायरेक्ट कर दो कोई दिक्कत नहीं, इसी तरह से प्रॉपर लिख के सॉल्व करो, m/sec में कन्वर्ट करो, लेकिन टाइम नहीं होता पेपर में इतना, सीधा कन्वर्ट करना आना चाहिए कि km/hr से m/sec में जाना है तो देखो किससे मल्टीप्लाई करना पड़ता है, 5 बाय 18 से। यानी कि मुझे इसको सीधा कैसे सॉल्व कर सकता हूं, 36 मल्टीप्लाई 5 बाय 18 और ये बन गया किसमें, m/sec में कन्वर्ट हो गया। तो याद क्या रखना है, 5 बाय 18 से मल्टीप्लाई करना है। कंसेप्ट ये है, कंसेप्ट भी समझ आना चाहिए। और इधर देखिए 18 वन जार, 18 टू जार, तो 5 को 2 से मल्टीप्लाई किया 10, 10 मीटर पर सेकंड, यानी कि 36 km/hr अगर है तो मीटर पर सेकंड में क्या वैल्यू बनती है, 10 मीटर पर सेकंड, ये आपकी स्पीड बनती है जी। इसी तरह से 36 km/hr की बजाय 72 होता तो क्या करते हम, 72 को भी 5 बाई एटीन से मल्टीप्लाई करते, मीटर पर सेकंड में आंसर आता। 18 वन जार, 18 फोर जार, 5 फोर जार 20, यानी कि 20 मीटर पर सेकंड आपकी स्पीड आ जाती है। अब ये तो हुआ km/hr से मीटर पर सेकंड में अगर कन्वर्ट करना है तो इसका वाइस वर्सा भी पढ़ते हैं, रिवर्स पढ़ते हैं कि कैसे करना होगा। बड़े ध्यान से देखिएगा, मुश्किल नहीं है और आसान कंसेप्ट। जैसे यहां पर 10 मीटर पर सेकंड हमारे पास स्पीड आई, मान लो ये गिवन है 10 मीटर पर सेकंड, इसी को अगर km/hr में कन्वर्ट करना है, देखो km/hr से मीटर पर सेकंड में गए थे तो 5 बाई एटीन से मल्टीप्लाई किया था ना, मीटर पर सेकंड से km/hr में जाना है अगर तो उल्टा करोगे बस, 5 बाई एटीन की बजाय 18 बाई 5 से मल्टीप्लाई कर दो, बात खत्म है। और kilometre per hour 5 one jar 5 to jar, 18 को 2 से किया 36 km/hr. तो कितना सिंपल सा क्वेश्चन है। अगर km/hr से मीटर पर सेकंड में जाना है तो 5 बाई एटीन से मल्टीप्लाई करना है, मीटर पर सेकंड से km/hr में जाना है तो 18 बाई 5 से मल्टीप्लाई करना है। ये याद रखना है, भूलना नहीं है। और इसका कंसेप्ट भी बिल्कुल सेम है, कोई मुश्किल काम नहीं है। जैसे हमने इधर कन्वर्जन की थी ना, सेम कन्वर्जन यहां पे थोड़ा आपको डिटेल में बता देते हैं कि अगर जैसे 10 मीटर ओवर 1 सेकंड मान लो मैंने लिख दिया, अब मुझे उल्टा करना है, मीटर को किलोमीटर में कन्वर्ट करना है, सेकंड को आवर में। जब हम देखो छोटे यूनिट से बड़े यूनिट की तरफ जाते हैं तो डिवाइड करते हैं, पहले बड़े से छोटे की तरफ गए थे तो मल्टीप्लाई किया था। यहां पे देखो 10 को 1000 से डिवाइड करूंगा तो क्या बन जाएगा, किलोमीटर बन जाएगा। नीचे 1 को 3600 से डिवाइड करूंगा तो क्या बन जाएगा, आवर बन जाएगा। बस इतना सा काम है। और क्या बन गया, 10 बाई थाउजेंड, 3600 सबसे ऊपर चला जाएगा, ये कन्वर्ट हो गया km/hr में। अब इसको काट दीजिए, 2 के टेबल में 18, 2 के टेबल में 5, बना क्या 10 मल्टीप्लाई 18 बाय 5 km/hr. मेन तो हमने यहां से यही सीखना था ना कि 18 बाय 5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो km/hr बनता है, तो सेम कंसेप्ट यूज किया, राइट। तो आज का टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट था, बहुत सारे न्यूमेरिकल्स में, साइंस में खास करके जब SI unit metre per second use करना पड़ता है तो वो चीजें काम आएंगी आपके। तो आई होप आपको km/hr से मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना और मीटर पर सेकंड से km/hr में कन्वर्ट करना अच्छे से समझ आ गया है। और अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करिए। Thank you so much.